हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं useMemo hook in React version 19। जी हाँ गाइस, तो कल की वीडियो में मैंने आपको ये एग्जांपल बताया था using useMemo hook and I hope आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया होगा। लेकिन कहीं ना कहीं आपके मन में एक डाउट जरूर आया होगा कि यार मेमो से भी काम अगर हो रहा है तो मैं useMemo हुक का क्यों आ, इस्तेमाल करूं। मैं आज इस वीडियो में वो डाउट भी क्लियर कर देता हूँ, ध्यान से देखना। तो ये तो कल की वीडियो में हमने देखा कि एक्सपेंसिव जो कैलकुलेशन है उसकी वैल्यूज़ को आप ऑप्टिमाइज कर दो, आपका काम खत्म with the help of useMemo hook. ठीक है, सिंटैक्स हमने देखा, सब कुछ देखा, तो कल का वीडियो जरूर चेकआउट कीजिएगा। आज इस वीडियो में हमने जो परसों के दिन वीडियो देखा था, इफ यू रिमेंबर लाइक अगर आप देखोगे तो ये जो React.memo वाली जो वीडियो है, इफ यू इसको जो आ, हमने देखी थी, ठीक है, इस वीडियो में भी मैंने आपको सेम टेक्निक बताया था, कब वो टेक्निक आपका फेल हो जाएगा एंड क्यों आप useMemo हुक को यूज़ करने के लिए तड़पोगे, वो इस वीडियो में आपको क्लियर करने वाला हूँ, ध्यान से देखना। इतना तो आपको पता चल चुका है कि useMemo का काम है कोई भी वैल्यूज़ है ना, चाहे कोई भी फंक्शन उसकी जो वैल्यूज़ है ना उसको ऑप्टिमाइज करने के लिए काम आता है। कैसे? By optimize the performance by caching the result of expensive function. लेकिन यहाँ पे एक चीज़ इन्होंने नहीं बताया एंड जो शायद बहुत कम लोग बताते हैं, एंड that is object के साथ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी वैल्यूज, कोई भी ऑब्जेक्ट हो, you know, जिसको आप पास कर रहे हो उस पर्टिकुलर कंपोनेंट में, तो उसको भी तो ऑप्टिमाइज करना जरूरी है। I know I know अब आपके मन में आ रहा होगा ये क्या बोल रहा है, मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना। परसों की वीडियो की बात है जहां पे हमने React.memo पढ़ा था, उसी में ही मैं बताऊंगा क्यों सिर्फ मेमो काम नहीं है, मेमो के साथ आपको useMemo भी बहुत इंपॉर्टेंट है एंड उसका हेल्प आपको लगेगा। देखो कैसे, ये मेरा React मेमो कंपोनेंट है, ठीक है। सबसे पहले तो मैं वापस यहाँ पे जाता हूँ एंड इसको मैं अपडेट कर देता हूँ, इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है, simple back to normal. And अगर मैं यहाँ पे चलूँगा तो ये कुछ आपको ऐसा दिखाई दे रहा है, जिस पे बहुत क्लियर आपको आइडिया था कि जब जब मैं इस पर्टिकुलर कंपोनेंट को क्लिक करूँगा, ये जो पर्टिकुलर कंपोनेंट है वो फालतू का री रेंडर नहीं होगा। मेमो का काम ही यही है, कोई भी कंपोनेंट फालतू का री रेंडर मत कराओ अनटिल एंड अनलेस उसमें कोई प्रॉप चेंज ना हो रहा हो, ठीक है। तो अब मैं क्लिक कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये वन टाइम बराबर हमने इसको देख लिया था बहुत परफेक्टली, इसको ऑप्टिमाइज है अभी ये। बट प्रॉब्लम देखना क्या होता है। प्रॉब्लम लेट्स इमेजिन मुझे ये जो मेरा काउंट वाला जो कंपोनेंट है, ठीक है, आ, मुझे इस पर कुछ प्रॉप्स पास करना है, ठीक है। अब आप देखना प्रॉब्लम कैसे स्टार्ट होती है। कुछ प्रॉप्स पास करना है एंड वो प्रॉप्स ऐसे वैसे नहीं, मुझे ऑब्जेक्ट पास करना है। ध्यान से देखना। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, const my bio data will be equal to, इस तरीके से मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नेम, थापा लिख देता हूँ, कॉमा दे के एज में लिख देता हूँ थर्टी, ठीक है। चलो ठीक है, मैंने ये किया।
ये जो ऑब्जेक्ट है मैं यहाँ पे एज अ प्रॉप्स पास कर देता हूँ। मैं लिख देता हूँ डेटा या बायो डेटा, कुछ भी लिख दो, बायो डेटा इक्वल टू इस तरीके से मैंने ये पास कर दी, ठीक है, मैंने ये पास कर दी, सिर्फ मैंने इतना किया। अब देखना क्या होता है, मैं यहाँ पे चलूँगा, इसको मैं एक बार रिफ्रेश करूँगा, ठीक है, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं प्रोफाइलर पे जा रहा हूँ, ठीक है, हम मैंने ऑलरेडी दिखाया, मैं इसको स्टार्ट कर रहा हूँ, इस पर मैं क्लिक करता हूँ, ओ my god, oh my god, ये क्या हो गया, ये क्या हो गया आपका ये जो पर्टिकुलर ये जो कंपोनेंट है जिसपे मैंने already React dot memo basically memo function use कर रखा है, ये बोल के कि भाई इस कंपोनेंट को जो करना है करो, जो करना है करो, मेरे को डिस्टर्ब मत करो। लेकिन ये क्या हो गया, ये तो डिस्टर्ब हो गया। यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो इलेवन टाइम्स, भाई मैंने तो पांच ही बार क्लिक किया था, ग्यारह वैल्यू भी आ गई, वो अटपटा, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम है कि जहाँ पे आप ये सोच रहे हो कि भाई बस मैं तो मेमो यूज़ कर दूंगा, इसके चलते कोई भी कंपोनेंट, कोई भी चाइल्ड कंपोनेंट आप कह लीजिए, या कोई भी sibling component, I don't know ये सिबलिंग कंपोनेंट कोई टर्म है या नहीं, बट इस तरीके से एक पेरेंट कंपोनेंट के अंदर अगर आप एक चाइल्ड कंपोनेंट को बिना डिस्टर्ब करे लाइक उसकी वैल्यूज़ को दिखाना चाहते थे, उसके लिए हम ये मेमो यूज़ करते थे। लेकिन द मोमेंट मैंने एक प्रॉप्स क्या पास की, खलास ख़त्म। अब हाँ, आपके मन में आ रहा होगा ये क्या हो गया, लेकिन अगर मैं यहाँ पे सिर्फ एक नॉर्मल लेट से थापा पास कर देता, ठीक है, अगर मैं सिर्फ इतना भी करता हूँ एंड इसको रिफ्रेश करता हूँ तो भी मेरा ये काम करता, तो भी मेरा ये काम कर रहा है, ये सिर्फ वन टाइम है। तो ऐसा क्या हो गया कि जब मैं नॉर्मल वैल्यू पास कर रहा हूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन द मोमेंट मैं ऑब्जेक्ट पास कर देता हूँ उसकी हालत ख़राब, आपका मेमो काम नहीं कर रहा, आप नॉर्मल, आपका अभी ऑप्टिमाइज ही नहीं हुआ ना, इस कंपोनेंट को आप कॉल कर रहे हो लेकिन उसके बावजूद भी ये कंपोनेंट कॉल हो जा रहा है, तो फ़ायदा क्या हुआ फिर आपका मेमो यूज़ करने का। तो ये क्यों हुआ मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आ, यहाँ पे चलते देखो React.memo क्या बोलता है कि इफ द प्रोसेस, ध्यान से देखना, if the props of the memoized component have not change, React skips the rendering for that component using the cache result instead. यहाँ पे भी सेम वही था कि अगर उसका अगर प्रॉप चेंज नहीं होता है, समझ रहे हो, प्रॉप्स अगर चेंज नहीं होता है तो लाइक रेंडर एक तो वो करता नहीं है, एंड अगर कुछ वैल्यू दिखाना पड़ा तो वो कैश रिजल्ट उनको दिखा देता है। इंपॉर्टेंट क्या था कि if the props of a memoized component have not changed, लेकिन द मोमेंट अगर वो चेंज हो गया तो ख़त्म। यहाँ पे भी देखो one more time, React dot memo एक ऐसा कंपोनेंट है use to wrap the components that we do not want to re-render unless props within them change. Unless कब, जब उनके अंदर प्रॉप चेंज नहीं होता है।
तो अभी भी अगर देखा जाए तो ऐसा प्रॉप चेंज तो कुछ नहीं हो रहा है, ये तो सिंपल सा एक ऑब्जेक्ट ही तो है। कल के दिन मैं यहाँ पे जाऊँगा, मैं बोलूँगा भाई एक काम करो, दिस मैं डायरेक्टली डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ, ठीक है। एंड मैं आ, यहाँ पे एक पैराग्राफ होगा मेरे पास, सिंपल सा चिपका देता हूँ। तो आ, यहाँ पे मैं बायोडेटा लिख देता हूँ इस तरीके से, बायोडेटा, ठीक है। ये अगर मैं करता हूँ तो आप देखोगे माय नेम इज थापा आ गया, ठीक है, नो प्रॉब्लम। बट ध्यान से देखना, मैं वापस रिफ्रेश कर रहा हूँ, क्लिक कर रहा हूँ, ये वापस बिगड़ रहा है, ये वापस कॉल हो रहा है। तो यहाँ पे तो आपका मेमो काम नहीं किया ना, मेमो काम नहीं किया। आपको अभी भी क्या चाहिए, अभी आपको ये चाहिए कि मेरा ये कंपोनेंट रेंडर ना हो, सिंपल, क्योंकि भाई ये कांस्टेंट वैल्यू था, ये प्रॉप्स कहाँ चेंज हो रहा है, प्रॉप्स तो वही है, थापा ही है हर बार। आप इसको हज़ार बार क्लिक करो, वैल्यू my name is Thapa ही रहेगा, तो ये गलत है। तो यहाँ पे आपका useMemo काम आता है, जहाँ पे ये जो पार्ट है ना ऑब्जेक्ट, जब भी आप ऑब्जेक्ट पास करते हो, ठीक है, क्या होता है, वो कहाँ स्टोर होता है। आपने ये pass by value versus pass by reference बहुत बार सुना होगा। इसका मतलब ये होता है कि अगर आपका ऑब्जेक्ट है, अगर यही माई बायोडेटा की वैल्यू अगर आप किसी और ऑब्जेक्ट को दे देते हो एंड वो ऑब्जेक्ट लेट से आपने एक्स वाई जी को दे दिया इक्वल टू माई बायोडेटा, ठीक है, तब अगर आप एक्स वाई जी को चेंज कर दोगे यहाँ पे लेट से डॉट माई नेम, तो वो इसकी वैल्यू को भी चेंज कर देगा, क्योंकि वो pass by reference, it means कि मेमोरी में जहाँ पे उसका रेफरेंस है हम डायरेक्टली रेफरेंस दे रहे हैं, इसका एक्चुअल एड्रेस अब इसको हमने दे दी, अब इसके हाथ में है कि उसको कुछ भी वो चाहे वो कर देगा। अब फिलहाल इतना आप <laughs> मत सोचो, उस पर थोड़ा टाइम लगेगा मेरे को भी समझाने में। अगर आपको एकदम अच्छे से इसको समझना हो देन तो कहीं नहीं है। यहाँ पे we have a world best JavaScript course and मुझे एग्जैक्टली नहीं आइडिया, आई गेस वो हमारे एडवांस कोर्स में होगा जब हम ऑब्जेक्ट पढ़ रहे थे, तब मैंने आपको pass by reference versus pass by value को बहुत डिटेल में विथ प्रैक्टिकल करके बताया। तो प्लीज़ इस बार एक, एक बार इस वीडियो को देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है वो वीडियो, तो क्योंकि अब वो काम आने वाला है। देखो जब ये जो प्रॉप्स है ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, पास बाय रेफरेंस का मैं आप ये एज्यूम करो आपको पता चल गया। तो हुआ ये कि जब फर्स्ट टाइम ये पेज लोड हुआ, for the very first time जब ये पेज लोड हुआ, ऑब्वियसली ये ऑब्जेक्ट कहीं ना कहीं तो स्टोर हुआ होगा। लेट्स से ये ऑब्जेक्ट स्टोर हुआ एक्स वाई जी, ये एक जगह है, जगह है वहाँ पे स्टोर हो गया। अब बंदे ने क्या किया, बटन पे क्लिक कर दी। द मोमेंट ये बटन क्लिक किया, ठीक है, लेट्स से ये वाले बटन पे क्लिक हुई, ये वाले पर्टिकुलर बटन पे, तो ये जो स्टेट वेरिएबल है, सेट काउंट तो अपडेटेड फंक्शन है, इसको हम अपडेट कर रहे, इट मीन्स कि ये मेरा स्टेट वेरिएबल चेंज हो गया। एक बार अगर ये चेंज हो गया तो ये मेरा जो कंपोनेंट है उसको वो क्या कर देगा, री रेंडर कर देगा। जब ये री रेंडर होगा तो उसके बाद ये जो पार्ट है चला, फिर ये जो एच वन इसकी वैल्यू अपडेट हुई, लेकिन साथ ही साथ ये एक कंपोनेंट भी तो है।
उसके बाद क्या होगा, इस पर्टिकुलर कंपोनेंट के पास वो आया। अब यहाँ पे तो हमने ऑलरेडी मेमो यूज़ किया है, है ना, जिसका काम ये था कि इसको ब्लॉक कर दो भाई, नहीं चलाना इसको, लेकिन फिर भी वो चल रहा है। क्यों? क्योंकि मेमो को पता कैसे चलेगा कि ये जो पर्टिकुलर कंपोनेंट है इसमें प्रॉप चेंज हुआ या नहीं। मेमो चेक करता है, आई मीन मेमो को पता चलता है with the help of references. अगर किसी ने कोई प्रॉप्स पास की है बेसिकली यहाँ पे, तो मेमो क्या करता है, उसका रेफरेंस चेक करता है, प्रीवियस रेफरेंस और अभी का नया रेफरेंस। अगर दोनों सेम है इट मीन्स कि कोई प्रॉप चेंज नहीं हुआ, इसको बिल्कुल भी अपडेट मत करो। बट इस केस में वो अपडेट हो रहा है। उसके पीछे का रीज़न ये है कि जब हम ऑब्जेक्ट पास करते हैं एंड जब जब आपका ये कंपोनेंट री रेंडर होगा, ये जो ऑब्जेक्ट है क्या होगा, ये वापस मेमोरी में स्टोर होगी। तो चलो फर्स्ट टाइम तो एक्स वाई जी में स्टोर हो गया, सेकेंड टाइम ये कहीं और स्टोर हो जाएगा, let's say Q W E, third time ये हो जाएगा let's say A S D, fourth time X Z C, जहाँ पे भी हो बेसिकली। आई मीन समझ रहे हो क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, बिकॉज ऑब्जेक्ट हर बार एक न्यू जगह पे ऐड होती है एंड उसका रेफरेंस हर बार चेंज हो रहा है। So that is the reason why ये जो मेमो यूज़ करने के बावजूद भी you know just because हमने ऑब्जेक्ट पास कर दी एंड ऑब्जेक्ट अलग अलग जगह पे बार बार चेंज हो रहा है, आई मीन स्टोर हो रहा है, तो उसके चलते मेमो को ये लग रहा है अरे यार प्रॉप चेंज हो गया। द मोमेंट मेमो को ये फेल हुआ कि प्रॉप चेंज हो गया, उसने इस कंपोनेंट को चलने दे दिया एंड ये कंपोनेंट चला मतलब ये भी चल गया। अब सिंपल, ठीक है, कॉन्सेप्ट पता चल गया, ऑब्जेक्ट था एंड ऑब्जेक्ट के साथ ये प्रॉब्लम होता ही होता है। अब हमें क्या करना है, मुझे ये करना है कि किसी तरीके से अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को ये बता दूं, अरे यार आप जब एक जगह पे स्टोर हो चुके हो जो कि स्टार्टिंग में एक्स वाई जी था, तो क्यों आप बार बार अलग अलग जगह पे जाके स्टोर हो रहे हो, समझ रहे हो। अब ये लेकिन बताएगा कौन, यहाँ पे काम आता है आपका यूज मेमो हुक फाइनली। अब यूज मेमो हुक का काम ही यही है कि जो वैल्यूज़ है उसको वो ऑप्टिमाइज करके रखता है, क्योंकि अब जब जब ये बटन क्लिक करेगा ये कंपोनेंट कॉल होगा, माई बायोडेटा जो है उसको मैं पास कर रहा हूँ एंड वैल्यू तो कांस्टेंट ही है, तो जब वैल्यू कांस्टेंट है तो क्यों बार बार यही ऑब्जेक्ट को भेजना, इसका एक वैल्यू बना दो, कैश करके रख दो, वहीं से डेटा फिकवा दो, समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ। तो अब देखो क्या होता है, यूज़ मेमो हुक का काम यही है। अब पता चला ना मेमो यूज़ करोगे उससे सब कुछ ठीक नहीं होने वाला, यूज़ मेमो की हेल्प लगेगी ही लगेगी जब भी वैल्यू को ऑप्टिमाइज़ करने की बारी आएगी। यूज़ मेमो का काम यह है कि एक बार ये सेट कर देगा, अब कहीं और नहीं, ये इसका ओरिजिनल एरिया है एंड यही इसका ओरिजिनल रहेगा। अब मेमो जब भी चेक करेगा रेफरेंस, अरे ये तो वही जगह है, वो तो पुराना ही है, अपडेट नहीं होगा फिर। So useMemo call back function and here we have one dependency. अब यहाँ पे देखो आ, हमें डेटा रिटर्न करना ही पड़ता है, तो मैं यहाँ पे रिटर्न लिख रहा हूँ, ठीक है। रिटर्न में मैं वो ऑब्जेक्ट रिटर्न कर दूंगा, ये दो ठू, इसको मैंने उठाया पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे माई बायोडेटा जो है आ, उसको मैं ये कर सकता हूँ इस तरीके से, ठीक है।
खत्म। तो useMemo का जो भी वैल्यूज मेमोइज्ड वैल्यू मैं माई डेटा को पास कर दे रहा हूँ एंड वो मैंने अब यहाँ पे पास कर दी। Though it's an object only but इसको मैंने मेमोइज्ड कर दिया, ठीक है। अब जैसे भी आप उसको प्रोनाउंस करो यार, ठीक है। अब मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर रहा हूँ, देखना, एंड बूम गाइस सी हो गया। ये कहाँ क्या हो रहा है, ये वन का वन ही तो है, ये मेरा वन का वन ही है, कुछ टू वो नहीं हुआ ये देखो आपने देखा, इतना तो अब आपको पता चल गया ना। React.memo का काम है कंप्लीट कंपोनेंट को ही ब्लॉक कर दो भाई। इस कंपोनेंट में अगर प्रॉप चेंज हुआ तो ही कंपोनेंट चलाना, वरना मत चलाना। useMemo का काम है कंपोनेंट को चलने दो, लेकिन उसके अंदर कोई एक्सपेंसिव फंक्शन हो रहा है क्या, या कोई ऐसे ऑब्जेक्ट्स है क्या, या कोई ऐसी वैल्यूज है जो डिस्टर्ब कर रहा हो, उसको वो मैं ऑप्टिमाइज कर देता है। अरे भाई चलो ये डिस्टर्ब कर रहा है ये फंक्शन, इसकी वैल्यू ये है, इसको मैंने कैश करके रख दी। अब कभी भी कोई भी इस फंक्शन को कॉल करेगा उसको छेड़ो मत, ये वैल्यू इधर रखी वहाँ से आप ले लीजिए। तो इस तरीके से आपका काम कर रहा है। आई होप दोनों के बीच में डिफरेंस पता चल गया। आज इस वीडियो में तो दोनों का ही हेल्प से मैंने इसको आपको परफॉर्म करके दिखाया, सिर्फ मेमो आपका काम नहीं करता। कल की वीडियो में मैंने दिखा दिया एक ऐसा एग्जाम्पल जो अगर आप मेमो यूज़ कर रहे हो तो भी काम हो रहा है, useMemo हुक का यूज़ कर रहे थे तो भी काम हो रहा था। बट इस वीडियो में दूध का दूध पानी का पानी हो गया कि मेमो आपको सिर्फ होल कंपोनेंट को ब्लॉक करने के लिए है एंड useMemo आपका सिर्फ उस पर्टिकुलर उस पर्टिकुलर भी क्या बोलना है, या तो वैल्यूज वैल्यूज को ऑप्टिमाइज करने के लिए, आप इस तरीके से समझ लीजिए। एंड खासकर कौन से वैल्यूज, इधर ऑब्जेक्ट जब आप एज अ प्रॉप्स पास कर रहे हो, एल्स एक्सपेंसिव कैलकुलेशंस जिसको बार बार परफॉर्म करने की नीड ना पड़े, सिंपल, ठीक है। सो या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप फाइनली जो कितने सालों से अगर आप कोशिश कर रहे थे समझने के लिए, ये वीडियो देख के अब आपका वो डाउट क्लियर हो गया होगा। कल फाइनली एक बचा that is your use call back hook, तो वो एक बार आपको पता चल गया ना, आपकी लाइफ इतनी ईजी हो जाएगी, ठीक है। तो गाइस इसलिए बता रहा हूँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर, कुछ भी डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा एंड ऐसे ऑसम वीडियोस को आप मिस ना करो। दैट्स वाई चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कीजिएगा एंड राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। सो गाइस मिलता हूँ मैं कल की वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.